डॉ. संगीता झा पेशे से एक कुशल और प्रसिद्ध एंडोक्राइन सर्जन हैं, लेकिन दिल से लेखिका हैं। इतनी व्यस्तता में भी वो लिखने का समय निकाल लेती हैं और लेखन क्षेत्र में भी उन्होंने अच्छा खासा मुकाम हासिल कर लिया है। विभिन्न पत्रिकाओं में उनकी कहानियाँ छपती रहती हैं। प्रस्तुत है उनकी नई कहानी-मिशन गर्ग। रोज़ रोज़ समुद्र के किनारे की बेंच पर बैठकर सोचता रहता हूँ। क्या सोचता हूँ खुद को ही समझ नहीं आता। मस्तिष्क की शिराएं भन्नाने लग जाती हैं। सोचते सोचते अट्ठावन बरस का हो चुका हूँ। क्या मैं बचपन से ही ऐसा था? मैं वो बेटा था जो माँ की फटी बिवाई और हल्दी लगे हाथों को भी देख बचपन में भी झल्ला जाता था। औरत की एक अलग ही छवि दिलो दिमाग में बसी हुई थी। कभी समझने की कोशिश ही नहीं करता कि दिन भर मशीन की तरह काम करती हुई माँ को पेडिक्योर करने का टाइम ही कहाँ रहता होगा। वहीं मेरी चालाक दादी जो कुछ काम नहीं करती सिवाय माँ पर हुक्म चलाने के, मुझे बड़ी अच्छी लगती, क्योंकि वो मुंह में मलाई और हाथ पैर में बोरोलिन लगाकर खूब चिकनी रहती। माँ बेचारी मुझ पर हाथ फेरने की कोशिश करती तो मैं जा दादी की गोदी में छिप जाता, क्योंकि माँ के हाथ चुभते थे। शायद यही हाल पापा का भी था। काश माँ समझ पाती कि केवल पेट के रास्ते से ही पति के दिल में नहीं उतरा जाता है। मुझे अच्छी परवरिश देने के लिए पापा ने और बच्चे पैदा नहीं किए। मैं पापा ही कहूँगा क्योंकि माँ के पास तो ये अधिकार ही न था। कितनी विडंबना थी, जहाँ दादी संसार की सबसे तेज इंडिपेंडेंट औरत, वहीं माँ उनके बाद वाली जनरेशन की सबसे कमज़ोर। कई बार तो मूवी भी मैं, पापा और दादी चले जाते थे। दादी भी अंग्रेजी पिक्चर्स की शौकीन थी। मूवी जाने के पहले बालों को पीछे कर सुंदर जूड़ा बनाती, उस पर एक बड़ा सा चांदी का पिन फंसाती। पता नहीं खुद पर कौन सा इत्र छिड़कती जिसकी भीनी भीनी खुशबू मेरे नथनों में घुस जाती और मैं दादी से चिपक जाता। सन 1990 का दौर था। मैं बारहवीं क्लास में था और हमारी तिकड़ी यानी दादी, पापा और मुझे इंग्लिश मूवीज़ देखने का बुखार था। हम तीनों ने मिलकर जूलिया रॉबर्ट की प्रिटी वुमन देखी। सारी रात जूलिया रॉबर्ट के सपनों में खोया रहा। उसकी सुराहीदार गर्दन पर ही मेरे सारे सपने अटके रहे। बारहवीं के इम्तिहान ख़त्म हो गए और मैं डिग्री करने दिल्ली यूनिवर्सिटी पहुंच गया। वहाँ भी जूलिया रॉबर्ट का भूत ही दिमाग पर सवार था। थैंक्स गॉड, मुझे अपने कॉलेज मूलचंद में दो तीन दोस्त मिल गए थे जो मेरी तरह इंग्लिश मूवीज़ के दीवाने थे, वरना वहाँ तो घायल वाले सनी, डीडीएलजे वाले शाहरुख का ही भूत सवार था। बचे कुचे लोग अमिताभ बच्चन की अग्निपथ वाली एक्टिंग करने में बिजी थे।
मुझे उठते बैठते हर समय जूलिया ही दिखती थी। एक दिन टीयू के मेन ऑफिस में मेरी मुलाकात जया से हुई। दूर से मुझे बड़ी अच्छी लगने लगी। उसके पास पहुंचा तो वो बड़े प्यार से क्लर्क से पूछ रही थी, where can I meet mister Sinha? Clerk इतनी मधुर और प्यारी सी आवाज़, वो भी इंग्लिश में, का आदि नहीं था। बिना उसकी ओर देखे उसने जवाब दिया, मिस्टर सिन्हा कौन? बेचारी ने फिर उतनी ही मधुरता से कहा, सीनियर ऑफिस इंचार्ज। क्लर्क ने हे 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 करके अपने बत्तीसी दिखाई और कहा, अरे सिन्हा बाबू, क्या काम है? अब क्लर्क उस पर चढ़ बैठा और कहा, काम मुझे बताइए, मैं उनका असिस्टेंट हूँ। प्यारी सी लड़की ने फिर धीरे से कहा, I don't know how it happened, but in DU record my date of birth is not correct, I want to get it changed. वो घिनौना आदमी फिर हंसा और उसने भेड़िए जैसी नज़र से उसे पास बुलाया और कहा, ये कौन सी बड़ी बात है, मेरे लिए तो एक मिनट का खेल है, पर कीमत लगेगी और मैं पूरी वसूलूंगा। ये देख मेरा पारा तो आसमान को छूने लगा। मैंने वहाँ घूमते हुए चार पांच लड़कों को साथ लिया और वसूली भाई की खटिया खड़ी कर दी। वो तो पूरी तरह से हिल गया। हमने उसे धमकी भी दी कि अब उसे डीन भी नहीं बचा पाएंगे। उसने तुरंत दस मिनट में उस लड़की का काम कर दिया। उसने बड़े प्यार से मुझे थैंक्स कहा और उस दिन से हमारी दोस्ती की शुरुआत हो गई। वैसे तो वो मेरी जूलिया रॉबर्ट जैसी नहीं थी, पर प्यारी थी। मेरी हालत ऐसी थी जैसे सावन के अंधे को सब हरा हरा नज़र आता है। इसे ऐसे भी कह सकते हैं जैसे नहीं मामा से काना मामा, भला यानी कोई तो है। मैं लखनऊ से था और वो भी लखनऊ की लोरेटो की थी। हमारी खूब दोस्ती हो गई। हमारी मंजिलें भी एक ही थीं। मैं भी आईएएस बनना चाहता था, वो भी। वो मिरिंडा में हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस के साथ ग्रेजुएशन कर रही थी और मैं मूलचंद से बीएससी कर रहा था। हमारी मुलाकातें बढ़ने लगीं और प्यार भी परवान चढ़ने लगा था। मैं उसे प्रिटी वुमन दिखाने ले गया। मैंने सोचा वो भी कुछ हेयर स्टाइल, कुछ मुंह घुमाने में जूलिया की नकल करेगी। उसे शायद जूलिया ज़्यादा पसंद नहीं थी, उसे तो काजोल ही पसंद थी। पिक्चर हॉल से निकल कर उसने मुझसे पूछा, देखा रिचर्ड गियर को, कितना हैंडसम है। पहले तो मैं चुप रहा, फिर कुछ देर बाद मैंने कहा, और जूलिया? उसने मुझे तिरछी नज़र से देखते हुए कहा, कभी तो अपनी कल्पनाओं से बाहर निकलो, अपने आसपास भी देखो। मैं उसका इशारा समझ गया और मुझे उस पर इतना प्यार आया कि मैंने उसे बाहों में भरकर चूम लिया।
दोनों के लिए ये पहला अनुभव था। वापस कमरे में आकर मैं सो भी नहीं पाया। पूरी रात मेरी कल्पनाओं में वो मेरे बगल में लेटी रही और मैं उसे चूमता रहा। दूसरे दिन पूरे समय मैं मिरिंडा के चक्कर लगाता रहा, लेकिन उसका कोई पता ही नहीं था। हमारे सब्जेक्ट्स और कॉलेज दोनों ही अलग अलग थे और दोनों ही इस दोस्ती के रिश्ते को सबके सामने नहीं स्वीकारना चाहते थे। उसके बाद करीब सात दिनों तक हमारी मुलाकात नहीं हुई। ठीक एक हफ्ते बाद उसे मैंने सुबह नौ बजे अपने कॉलेज के सामने खड़े पाया। मेरे सामने से गुजरते हुए उसने हमारे फेवरेट रेस्टोरेंट में आठ बजे मिलने बुलाया। मेरा दिल बल्लियों उछलने लगा और मैंने झट से हामी भर दी। पहली बार लगा कि उतनी ही आग उस तरफ भी लगी हुई है। मैं शाहरुख खान बनने की कोशिश में लगा था और बेचारी ने भी काजोल वाले घरेलू रुख से जूलिया वाली राह पकड़ ली थी। शाम बड़ी ही अच्छी गुजरी। हम दोनों एक ही ऑटो में पास बैठकर एक बंगाली मार्केट गए। वो मेरे कंधे पर सर रखकर बैठी थी, जिससे मुझे अपने पुरुष होने पर गर्व हो रहा था। वहाँ हमने काफ़ी कुछ खाया और दोनों बड़ी देर तक सड़क पर हाथ पकड़कर चलते रहे। वो उन्नीस सौ तिरानबे का ज़माना था और शहर था राजधानी दिल्ली। थोड़ी देर हो चली थी और तभी हमारे ऊपर एक साथ बहुत ही लाइटें चमकने लगीं। देखा तो पाया कि हमें दिल्ली पुलिस ने घेर लिया था। हम दोनों को पकड़कर थाने ले जाया गया। मैंने बहुत मिन्नतें की कि हम दोनों सिर्फ दोस्त हैं और मुझे तो नहीं, उसे छोड़ दिया जाए। उसे बाकायदा रात को ही पुलिस उसके हॉस्टल छोड़ने गई। मुझे कुछ देर वहाँ बिठाने के बाद जब उन्हें लगा कि मैं ठीक ठाक ही बंदा हूँ तो वहाँ बैठे सीनियर पुलिस ऑफिसर ने बिना केस रजिस्टर किए धमका कर छोड़ दिया। मुझे तो ढंग से उसके सब्जेक्ट भी नहीं मालूम थे। मैं भी डरा हुआ था कि ये पुलिस वाला भांडा फूट ना जाए, इसलिए चुपचाप चार दिनों तक छिपा रहा। ना उसकी कोई तस्वीर थी ना ही पता। कोशिश भी करता तो कैसे। सोचा वो वसूली बाबू को ज़रूर मालूम होगा, क्योंकि उसके फॉर्म में चेंज करवाया गया था। मैंने तो वसूली बाबू से पंगा ले लिया था, मुझे क्यों बताएगा वो। मिरिंडा कॉलेज और हॉस्टल के आसपास कई चक्कर काटे, सिवाय वहाँ के चौकीदार की झिड़कियों के कुछ हाथ नहीं आया। बड़ी हिम्मत कर एक दिन वसूली बाबू के पास पहुँच गया। मेरे जैसे कई चेहरे थे शायद यूनिवर्सिटी में। वो मुझे पहचान नहीं पाए। मैंने धीरे से उन्हें पचास का नोट पकड़ाया और पूछा, मेरी कज़िन जया मिरिंडा में पढ़ती है, आप चुपचाप उसका फॉर्म मुझे दिखाएंगे क्या? मैं देखना चाहता हूँ कि बारहवीं में उसके कितने नंबर आए थे। मुझे तो बहुत ताव मारती थी, अब पता चलेगा।
वसूली का मूड उस दिन अच्छा था। उसने धीरे से मेरे कान के पास अपना मुंह लाकर कहा, आप कहीं उस जया श्रीवास्तव की बात तो नहीं कर रहे, लखनऊ वाली? उसका कुछ चक्कर था बाहर के किसी लड़के के साथ। एक बार पुलिस ने उसे पकड़ा था, फिर उसके माँ बाप आए थे, मेरी भी मिन्नतें की और उसका फॉर्म एडमिशन सब कैंसिल करा कर ले गए। बड़ी तेज़ लड़की थी, एक बार पांच लड़कों को उसने मेरे पीछे लगा दिया था। खैर ऐसी लड़कियों का ऐसा ही हाल होता है। ये बात अपने तक ही रखना, आपकी कज़िन है, बात फैलेगी तो खामखा बदनामी होगी। मुझे तो जैसे काटो तो खून नहीं, बेहोश सा हो गया। वसूली बाबू डर से गए, उन्होंने मुझे सहारा दिया, कुर्सी पर बैठा कर मौसम्मी का जूस भी पिलाया। पीते ही मैंने वहीं कै भी कर दी। बेचारे वसूली बाबू सोचने लगे, खामखा मुसीबत मोल ली, भला कज़िन का अफसाना सुनकर कोई इस तरह बेहोश होता है। उन्होंने यूनिवर्सिटी के दो चपरासियों को बुला मुझे मेरे कमरे तक पहुंचवाया। कमरे में पहुंचकर मैं निढाल सा पड़ा रहा। याद आ रहे थे उसके दहकते होठ, गर्म स्तन और बाहों का कसाव। मेरी मोहब्बत परवान चढ़ने के पहले ही फना हो गई। मैंने भी सोचा हार नहीं मानूंगा, लखनऊ का चप्पा चप्पा छानूंगा और अपनी जूलिया यानी जया को ढूंढ निकालूंगा। उसके बाद पापा के मना करने के बावजूद मैं अगले वीकेंड में लखनऊ जा पहुंचा। हर जगह उसे ढूंढने की कोशिश की, लेकिन निराशा ही हाथ लगी। उसकी बातों में हजरतगंज का काफ़ी जिक्र था। कई बार वहाँ के कई रास्ते छाने, लेकिन किस्मत को मंजूरी नहीं था हमारा मिलन। ना फ़ोन था और ना ही कैमरा। उसकी तस्वीर केवल दिल में ही बसी थी और सालों बसी रही। उसके बाद सुधा, माया, रीता, प्रिया और ना जाने किन किन नामों की लड़कियों से सामना हुआ, लेकिन कहीं दिल लगाने को जी नहीं हुआ। इसका कारण जया नहीं, मेरी जूलिया रॉबर्ट थी। मैं हर लड़की की नाक देखता, जूलिया की नाक मेरे जहन में हर वक्त मेरी नाक के पास होती। मैं जया के जाने के बाद रिचर्ड गियर बनने की कोशिश में लगा था और कोई मुझ में शाहरुख खान तो कोई जैकी श्रॉफ ढूंढती तो बात ही नहीं बनी। मेरी मालकिन दादी का भी देहांत हो गया था। माँ में इतना दम नहीं था कि अपनी पसंद की लड़की से मेरी शादी करा पाती। मैंने भी घर पर कह दिया था कि जब कोई पसंद आएगी तो बता दूंगा। एमएससी पास करने के बाद मेरा कस्टम में हो गया। धीरे धीरे प्रमोशन के साथ मैं कस्टम कमिश्नर बन गया। मेरी ये आखिरी पोस्टिंग मायानगरी यानी आज की मुंबई में हुई थी। रिटायरमेंट के दो साल बचे थे। हर पोस्टिंग में प्यारी सी फरमाबरदार असिस्टेंट मिलती थी, नज़रें भी मिलती थीं और यदा कदा हाथ भी टकराते थे, लेकिन पद की गरिमा हमेशा रोक लेती थी। यहाँ बॉम्बे पोस्टिंग में एक जूनियर आईआरएस अफसर मेरी ही यूनिट में आई। पहले दिन उसकी आंखें, हाव भाव मुझे मेरी प्रेटी वुमन के समय में वापस ले गया। मैं अपने ऑफिस में बैठा था, एक खनकती सी आवाज़ आई, मे आई कम इन?
ऐसी झनक से शायद ही कभी पाला पड़ा था। मैंने रौबदार आवाज़ में जवाब दिया, यस कम इन। फिर वही खनखनाहट, थैंक्स सर। मैंने रौबीली आवाज़ में कहा, ओके बैठ जाओ। फिर थैंक्स बोलती हुई बैठ गई। मैंने पूछा, व्हाट्स योर नेम? वो बोली, जूलिया वर्मा। मैं हंसा, जूलिया रॉबर्ट? वो खिसिया गई और बोली, आप मुझे मिस वर्मा या जूली संबोधित कर सकते हैं। उसके साथ काम करते हुए मुझे लगा ये तो पूरी मेरी कॉपी है। उसके हाथ में फाउंटेन हेड अंग्रेजी की नॉवेल थी। मैं भी खुद को एटलस श्रग समझता था। मैंने कहा, फाउंटेन हेड? वो बोली, सर आप मुझे एटलस श्रग की तरह लगते हैं। मैं तो बाग बाग हो गया। पहली बार मुझे जया की याद को दिल से निकालने वाली कोई मिली थी। उसके बाद हम दोनों का लंबा बातों का सफ़र शुरू हो गया। उसने बताया कि यहाँ वो अपनी माँ के साथ रहती है और उसके माँ पिता का बहुत पहले डाइवोर्स हो चुका है। उसने तो अपने पापा को देखा भी नहीं, केवल उनका सरनेम वर्मा लेकर घूमती है। कभी कार में किसी कॉन्वाय का इंस्पेक्शन करने जाते वक्त तो कभी फ़ोन में। मैं और दोनों एक दूसरे से बड़े कंफर्टेबल थे। कभी हम एम जे अकबर की नॉवल तो कभी काइट रनर की बातें करते, एक से इंग्लिश टीवी सीरियल देखते, सब कुछ एक सा था, खाली हमारी उम्र का फासला। मैं अट्ठावन और वो अट्ठाईस की, लेकिन हमारे विचारों में बड़ी समानता थी। वो मेरी कभी शर्ट तो कभी टाई की तारीफ़ करती तो मैं उसके सलीके से पहनी साड़ी की सराहना करता। हम दोनों एक दूसरे को इम्प्रेस करने के लिए तरह तरह के परफ्यूम्स लगाते। लड़कियों के पास अपने फ्यूरामोन भी होते हैं जो मुझे बड़े आकर्षित करते थे। इन सबसे ज़्यादा उसके डिस्कशन की क्षमता। अकेले होने की वजह से मैं हमेशा पढ़ते रहता था। उसे तो मोहम्मद यूनुस सदी के महान इकोनॉमिस्ट की लिखी बैंकिंग टू द पुअर और एनिमल फार्म जॉर्ज ऑरवेल लिखित जैसी पुस्तकों और उसके पीछे छिपी उसकी सोच का भी पूरा पूरा ज्ञान था। इतने साल से मैं कस्टम की नौकरी में था, इससे पहले कभी इतनी विदुषी नहीं देखी थी। अपनी बात और अपने व्यूज़ पर हमेशा टिकी रहती थी और सही कर भी दिखाती। मैं तो उस पर पूरी तरह से फ़िदा हो चुका था। वो तो उम्र का फासला था जो मुझे पूरी तरह से रोके हुए था, नहीं तो कब का इस उम्र में भी एक अफसाना हो ही जाता। वो भी मेरे इर्द गिर्द ही घूमती रहती। इतना कुछ हम में साझा था, यानी हमारी आदतें, हमारा सोचना, हमारे रंगों की पसंद, हमारे पसंदीदा शहर और न जाने क्या क्या। हम साथ साथ ऑफिशियल टूर में सिक्किम गए और वहाँ हमने एक दिन ट्रैकिंग भी साथ साथ की। उसके साथ ने मुझे उम्र से काफ़ी छोटा कर दिया था। मैं भी खुद के लिए माइकल डगलस और कैथरीन जीटा जोन्स का एग्ज़ाम्पल सोचता था। उसका झुकाव भी अपनी तरफ देखता था, पर ना उसने मुझे कभी कुछ कहा और ना मैं ही कुछ कह पाता। अक्सर हम शाम को जुहू बीच चले जाते और घंटों समुद्र में पैर डुबाए बैठे रहते।
उसके पैर दादी के पैरों की तरह थे, बिल्कुल मुलायम गोरी गोरी बिवाइयाँ। अब पापा की डेथ के बाद माँ हमेशा मेरे साथ ही रहती थीं। उनके हाथ पैर भी मुलायम हो चले थे। इतने बड़े ऑफिसर की माँ जो वो थीं। इतने सारे नौकर, चाकर, कुक, अर्दली के बीच साहब की माँ जो थीं वो। माँ और मेरा बॉन्ड भी काफ़ी मजबूत हो चला था। मैं बैचलर जो था, मैं भी अटल बिहारी वाजपेयी जी की तरह अविवाहित था, पर कुंवारा नहीं। सालों साल दिल के गिटार बज रहे थे। उम्र का फासला भी गिटार को बजने से रोक नहीं पा रहा था। बार बार दिल गा रहा था, होठों से छूकर, ना उम्र की सीमा हो। कभी मिलिंद सोनम तो अब अरबाज़ खान और अर्जुन रामपाल का एग्जाम्पल खुद को दे रहा था। मैंने अपने बाल रंगने शुरू किए तो माँ ने मंद मंद मुस्कुराना शुरू किया। एक दिन ऑफिस में बैठा था कि जूलिया मेरे कमरे में आई और सीधे मेरा हाथ पकड़कर मुझे कमरे के साथ अटैच रेस्ट रूम में लगे मिरर के सामने ले गई और कहने लगी, जस्ट लुक एट योरसेल्फ, कितने प्यारे लगते थे अपने साल्ट एंड पेपर वाले लुक के साथ, क्यों ऐसा किया? मार्क जुबेर लगते थे आप भी ना। मैंने मम्मा से भी आपका जिक्र किया और सबसे ज़्यादा तारीफ़ की आपके बालों की सफ़ेदी की। मैं तो ऊपर से नीचे तक उत्तेजना से भर गया, लगा अब नहीं रुकना है। मैंने उसे बाहुपाश में लेने की कोशिश की, वो मछली की तरह फिसल कर निकल गई। मैं हाथ मलता रह गया। उसके बाद हमारे बीच बॉस और जूनियर का संबंध बना रहा। यही उसकी खासियत थी कि अंदर के तूफान को वो हमेशा छुपाए रहती थी। कभी घर से मेरी पसंद के मोमोज़ तो कभी फ़िश करी बनवा कर लाती, मुझे बड़े प्यार से खिलाती। मैं बड़ी दुविधा में था कि ये दोस्ती किस तरफ जा रही है। आंखें तो झपकाइए, मैं झेप गया। उसने फिर कहा, पता नहीं कैसे मेरी नज़र उसके उभरे तने रोज़ों की ओर जाकर अटक गई। वो ज़ोर से चिल्लाई, वो बॉस कम बैक, कहाँ हो? मैं एकदम घबरा गया और पसीना पसीना हो गया। वो टिश्यू पेपर से मेरा पसीना पोंछने लगी और ज़ोरों से हंसने लगी। क्या हो जाता है आपको बॉस, इतने डरपोक, कुछ नहीं होगा आपको, अभी तो बरसों जीना है आपको मेरे लिए। मैं तो पसीने पसीने होने लगा, लेकिन दिल तो बल्लियों उछलने लगा। दिल किया जूली को बाहों में भर लूँ, लेकिन फिर साली हिचक। वो ज़ोर ज़ोर से हंस रही थी और कह रही थी, आगे आगे देखिए होता है क्या। मैं डरने लगा कि ये प्रेम मेरा हार्ट अटैक ना करा दे। बरसों से माँ के साथ अकेले रहने का आदी जो था, दोस्तों के बेटे मेरे बेटों वाले काम करा देते। जूलिया के आने के बाद सबसे मैं कट सा गया था। एक दोस्ती तो होते हैं जो समझते हैं कि जब दोस्त कट रहा है तो ज़रूर उसकी कोई मजबूरी होगी। वे आपको छोड़ते भी नहीं हैं और आपकी खुशी में आपसे ज़्यादा खुश होते हैं। जूली बोले जा रही थी, बॉस आज आपका लंच मेरे घर पर है। माँ से आपकी पसंद की सुशी, रोसीटो और कोरियन चिकन बनाने को कहा है। अब खुश?
मैं फिर ऊपर से नीचे गिरा, बाप रे, ये लड़की तो फटाका है, अब तो उसकी अम्मा से भी मिलना पड़ेगा। मैंने किसी तरह फंसी हुई आवाज़ में उत्तर दिया, आज नहीं, मैं तैयार नहीं हूँ, please give me some time. वो और ज़ोरों से हंसी और ठहाका मारकर हंसते हुए बोली, बॉस आप तो फट्टू के फट्टू निकले, तब भी और आज भी। मैं तैयार हूँ, माँ तैयार है, नो सेकंड थॉट। मैं तो डर गया कि इतनी बोल्ड लड़की के साथ मेरा गुजारा। मैं सोच ही नहीं पा रहा था कि इसने तब भी क्यों कहा। फिर सोचा जब उखल में सर दे ही दिया है तो अब डर क्यों। अपनी सारी कमज़ोरियों को एक लंबी सांस लेकर बाहर निकाला और कहा, चलो। रास्ते भर वो बड़ी परेशान लगी। मैं समझ ही नहीं पा रहा था कि थोड़ी देर पहले खिलखिलाने वाली अचानक खामोश। खैर देखते हैं। मैं नेपेंसी रोड के सरकारी निवास में रहता था और वो मुंबई सेंट्रल में। बीस किलोमीटर की दूरी लग रहा था कभी ख़त्म ना हो। मैं और वो पीछे बैठे थे। जब जब ड्राइवर ब्रेक मारता उसका सर मेरे कंधे से टकरा जाता। आखिर उसका घर आ ही गया। पूरी की पूरी बिल्डिंग सरकारी ऑफिसरों का आवास थी। इसका घर छठवें माले पर था। लिफ्ट से घर पहुंचने के बाद नेम प्लेट ने बरबस मेरा ध्यान अपनी तरफ खींच लिया। बड़े बड़े बोल्ड लेटर्स में वर्मा निवास में आपका स्वागत है लिखा था। ठीक ऐसा ही मैंने चाहा था, सिर्फ वर्मा की जगह गर्ग लिखना था। कॉल बेल की ट्यून भी मेरी पसंदीदा, आज जाने की ज़िद ना करो। दरवाज़ा काम करने वाली लड़की ने खोला और खुश होकर वो बोली, दीदी आप आ गई? मेम साहब कब से आपके इंतज़ार में हैं। साहब को बैठाइए, मैं मेम साहब को बुलाती हूँ। ड्राइंग रूम देखा तो मैं अवाक रह गया। ये तो बिल्कुल मेरे सपनों की तरह था। ऑलिव रंग के पर्दे, डिम ऑरेंज लाइट, वैसे ही स्लीक से सोफे, स्क्वायर सेंट्रल टेबल जिसके साथ चार ड्रॉर। मैं अभी तिलिस्मी चिराग को खुलते देख ही रहा था कि अंदर से जूलिया की माँ बाहर आई, जिसे देखकर मेरे तो होश ही उड़ गए। ये तो मेरी बरसों पहले बिछड़ी मोहब्बत जया थी, कितनी बदल गई थी। अब वो काजोल नहीं, जूलिया की तरह हो गई थी। उसकी आंखों में सिर्फ आंसू निकल रहे थे और मैं हतप्रभ। ये जूलिया तो बिल्कुल the girl in yellow boots की नायिका रूथ की तरह अपनी माँ के आशिक की खोज में लगी थी। वहाँ रूथ अपने पिता को ढूंढ रही थी। जूलिया ने मेरा हाथ ले अपनी माँ के हाथ में पकड़ा दिया था। दोनों के हाथ ठंडे हो चले थे। जूलिया जोर जोर से मिशन अमित गर्ग को कैसे ढूंढा बताए जा रही थी। मूलचंद कॉलेज से लेकर मेरे पुराने शहर लखनऊ और सारी पोस्टिंग का कैसे पता लगाया बता रही थी। मैं और जया एक टक एक दूसरे को बस देखे जा रहे थे। इसके बाद की कहानी मैं आप लोगों पर छोड़ रहा हूँ।
अभी आप सुन रहे थे एक प्रेम कहानी, जिसमें कुछ देर के लिए गलतफहमी के बादल छाए, लेकिन बाद में आकाश बिल्कुल साफ और स्वच्छ हो गया। आशा है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कहानी को लिखा था डॉ संगीता झा ने और स्वर से सजाया था मैंने, यानी सीमा सिंह। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।